Hey guys, welcome back to study medium channel. तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा Chhattisgarh BSc nursing entrance exam Cg vyapam के द्वारा जो होती है वो 2024 में इसका फॉर्म कब तक निकलने वाला है, इसका एग्ज़ाम कब होने वाला है इस साल, और इस साल गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कट ऑफ क्या रहने वाली है, ठीक है, कितना मार्क्स लाना पड़ेगा ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन मिल जाए। साथ में आपका इसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होता है, सिलेबस क्या होता है, क्या सिलेबस चेंज हुई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और लास्ट में आपको बताऊंगा इस एग्ज़ाम को निकालने के लिए आपको सबसे बेस्ट नोट्स कहाँ से मिलेगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप कहाँ से डाउनलोड कर पाओगे और क्वेश्चंस बैंक आप कैसे ले पाओगे, सब कुछ जानकारी मिलेगा। एक ऐसा क्वेश्चंस बैंक मैं आपको दूंगा जिसको अगर आप पढ़ लेते हो तो उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछेगा। ओके, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट्स अभी ट्वेल्थ में हैं या फिर ट्वेल्थ पास कर चुके हैं वो सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। जो अभी ट्वेल्थ नहीं दिए हैं वो भी इस फॉर्म को भरोगे क्योंकि ट्वेल्थ एग्ज़ाम होने के बाद ही ये फॉर्म आएगा, ठीक है। जब आप इस फॉर्म को भरोगे उस टाइम आपका एज सत्रह साल होना चाहिए। अभी अगर थोड़ा कम है तो भी आपका चल जाएगा। सत्रह साल आपका एज होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। और ट्वेल्थ में मार्क्स कितना होना चाहिए, फोर्टी परसेंट, मिनिमम फोर्टी परसेंट, इससे ज़्यादा मार्क्स नहीं खोजता है। तो अभी आप ट्वेल्थ दे रहे हो तो ध्यान देना कि आपका चालीस प्रतिशत से कम मार्क्स नहीं आना चाहिए, ठीक है। और आपका सब्जेक्ट पीसीबी होना चाहिए, पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, ये आपका ट्वेल्थ में सब्जेक्ट होना चाहिए। आप आराम से इस फॉर्म को भर सकते हो। जैसे आप इस फॉर्म को भरोगे आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ेगा जो कि एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। और उस एग्ज़ाम का जो पैटर्न होता है वो मैं आपको बता दूँ, वो <coughs> एग्ज़ाम जो होता है उसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। एक सौ नंबर का वो एग्ज़ाम होगा, ठीक है। एक सौ नंबर का जो एग्ज़ाम होगा वो आपको पूरा कंप्लीट लिखने के लिए कितना टाइम दिया जाएगा, तो टाइम आपको दो घंटे दिए जाएंगे। इस दो घंटे में आपको एक सौ क्वेश्चन लिखना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस रहता है। इसमें मैं आपको बता दूं सब्जेक्ट क्या क्या रहता है, तो फिजिक्स से क्वेश्चंस रहते हैं बीस, केमिस्ट्री से क्वेश्चंस रहते हैं, केमिस्ट्री से बीस क्वेश्चंस रहते हैं, बायोलॉजी से बीस क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश से बीस क्वेश्चंस रहते हैं और नर्सिंग एप्टीट्यूड से बीस क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। ये जो आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी देख रहे हो ये वही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़े हो, जो आप ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़े हो वहीं से पूछा जाएगा। एनसीईआरटी बेसिस का क्वेश्चंस रहता है तो कोई दिक्कत नहीं होगा। इंग्लिश क्या है, ये ग्रामर इंग्लिश है, जितने भी ग्रामर पोर्शन है वहाँ से बीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव माध्यम में। और ये नर्सिंग एप्टीट्यूड क्या है, जो नर्सिंग से रिगार्डिंग क्वेश्चंस होते हैं वो आपको पूछे जाएंगे। तो ये इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड ये आप कहाँ से पढ़ोगे, तो इसके लिए मैं आपको सेपरेट एक क्वेश्चन बैंक देने वाला हूँ। अगर उसको पढ़ लोगे ना तो उससे बाहर इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड पूछेगा ही नहीं, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। आगे मैं आपको बताता हूँ कहाँ आपको वो मिलेगा। उसके बाद मैं आपको बता दूँ ये फॉर्म को भरने का फ़ीस कितना लिया जाता है, तो बहुत ही अच्छा चीज़ है, सभी को पता होना चाहिए कि फ़ी क्या रहता है। तो अगर आप यूआर से हैं, मतलब अनरिजर्व जनरल कैटेगरी से हैं, तो इस फॉर्म को भरने के लिए आपसे दो सौ रुपये लिए जाएंगे, ठीक है। अगर आप ओबीसी से हैं, अदर बैकवर्ड कास्ट से, तो आपको डेढ़ सौ रुपये लगेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए। और अगर आप एससी या एसटी से हैं, ठीक है, एससी एसटी से हैं, तो आप इस फॉर्म को सौ रुपये में भर पाओगे। बहुत ही सस्ता है, सभी लोग इस फॉर्म को ज़रूर भरेंगे, ठीक है। फॉर्म को भरने के बाद जो आप एग्ज़ाम दोगे उस एग्ज़ाम में 100 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, मैंने बताया, और 100 नंबर भी रहेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन सही करने पे एक नंबर मिलेगा, लेकिन क्या गलत करने पे नंबर काटा जाएगा, ये बहुत ज़्यादा डाउट होता है आप लोगों के मन में। तो मैं आपको बता दूं कि जितना भी आप गलत करोगे आपका कोई नंबर नहीं काटा जाएगा, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्क नहीं होता है, ठीक है। तो आपको 100 में 100 अटैम्प्ट कर लेना, चाहे सही हो चाहे गलत हो, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा आप अटैम्प्ट कर देना, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाला है, ओके। अब मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो कितना नंबर लाना पड़ेगा। तो देखिए 100 नंबर का एग्ज़ाम होता है, 100 में 100 कोई नहीं लाता है। सिलेक्शन जो लेता है वो मिनिमम आपको मैं बता दूं 60 नंबर से सिलेक्शन हो जाता है। 60 नंबर तक अगर आप आपका ला रहे हो तो आपको सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज में, ठीक है। और सेकंड थर्ड काउंसलिंग में तो अगर आप देखोगे तो 55 तक चल जाता है, 52 तक भी चल जाता है। तो अगर आप 50 प्लस भी होते तो भी आपको सिलेक्शन मिल जाता है लास्ट तक, लेकिन फर्स्ट काउंसलिंग में लेना है तो 60 प्लस आपका मार्क्स होना चाहिए, ओके। अब मैं बता दूं कि 2024 में ये फॉर्म कब तक आने वाला है। तो 2024 में ये फॉर्म निकलने का जो एक्सपेक्टेड डेट आ रहा है वो आ रहा है मार्च। मार्च में आपको ये फॉर्म निकल जाएगा। और इसका एग्ज़ाम कब होगा, तो देखो फॉर्म निकलने के बाद इसका एग्ज़ाम बहुत जल्दी ले लिया जाता है, तो मार्च के लास्ट में भी हो सकता है या फिर अप्रैल के फर्स्ट वीक में। तो मान के चलो अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम ले लेगा, ठीक है। तो मार्च ही तक टाइम है, ज़्यादा टाइम नहीं है, एक दो महीने में आपको तैयारी करना है और पाँच पाँच subject को पढ़ना है, तो बहुत कम टाइम है, अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो अगर आप तैयारी नहीं शुरू किए हो तो। तो हमारे ऐप में इसका क्लासेस स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है सफलता बैच। आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऐप का नाम है Study Medium, जो हमारे चैनल का नाम है वही ऐप का नाम है। प्ले स्टोर में सर्च करना मिल जाएगा, नहीं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना, अपना मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर कर लेना, वहाँ पे आपको ये कोर्स दिख जाएगा सफलता बैच। इस कोर्स को आप खरीद लो, ठीक है। यहाँ पे आपको कंप्लीट क्लासेस मिलेगा, सभी subject की, पांचों subject पढ़ाया जाएगा, नोट्स मिलेगा, Pdf मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, आपको लिखने विखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये कंप्लीट कोर्स सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे।
की होगी। मतलब पूरा कंप्लीट सभी सब्जेक्ट को पूरा एग्जाम तक कंप्लीट करा के, रिवीजन करा के ख़त्म करने का सिर्फ फ़ी पाँच सौ निन्यानवे एक बार आपको लगेगा, उसके बाद कोई फ़ी नहीं लगने वाला, ठीक है। अगर आप ऐप डाउनलोड नहीं किए हो तो अभी जाके डाउनलोड करो, अदरवाइज़ आप डायरेक्ट इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो, ठीक है। इस नंबर पे आप कॉल करो या व्हाट्सअप करो, आपको डायरेक्टली आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप पेमेंट नहीं करना चाहते हो तो साइबर कैफ़े में जाओ, कहीं दूसरे जगह से आप पेमेंट कर सकते हो, खुद के मोबाइल से पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं है। तो इस नंबर पे आप पेमेंट करा देना ऑनलाइन और इस नंबर पे कॉल कर लेना, व्हाट्सएप कर लेना, आपको कोर्स मिल जाएगा। अब मैं आपको बता दूं वो क्वेश्चंस बैंक जिसकी मैं बात कर रहा था, वो क्वेश्चंस बैंक है आपका ये बारह हज़ार Objective Questions बैंक, जो कि सिलेक्टेड क्वेश्चंस से मिलकर बना हुआ है। दस बारह किताबों का निचोड़ है ये। मार्केट से कोई एक किताब पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप इसको पढ़ लेते तो आप दस से बारह किताब को कवर कर लोगे एक ही बार में, वो भी सिलेक्टेड। ये आपको हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा में मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको बारह हज़ार क्वेश्चन मिलेगा और सब्जेक्ट क्या क्या रहेगा, नर्सिंग एप्टीट्यूड सबसे इंपॉर्टेंट, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सभी का क्वेश्चंस रहेगा। इंग्लिश का भी एकदम यहाँ से कवर हो जाएगा, नर्सिंग एप्टीट्यूड कवर और पीसीबी कवर हो जाएगा। तो अगर इसको पढ़ लेते हो तो इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछेगा, गारंटी है। पिछला साल इसी से सारा क्वेश्चन आया था, सभी जो भी लिए थे सबका सिलेक्शन हो गया था। तो सभी लोग जाओ इस क्वेश्चन बैंक को जरूर लेना। इसका प्राइस है दो सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है। दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको बारह हज़ार क्वेश्चन मिल रहा है, तो बहुत ही अच्छी बात है। इसको भी आप हमारे ऐप से ले सकते हो, ऐप में ही आपको ये दिखेगा। अधिक जानकारी के लिए इस हेल्पलाइन नंबर को नोट कर लो, इस पर कॉल करो, व्हाट्सअप करो और आप बता दो कि हमें कौन सा चाहिए, कोर्स चाहिए या क्वेश्चन बैंक चाहिए। अगर दोनों लेते हो तो कंफर्म है आपका तैयारी बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा और आपको गवर्नमेंट कॉलेज लेने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो फटाफट जाओ, ऐप को डाउनलोड करो और इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करो। जैसे ये फॉर्म आएगी सबसे पहले हमारे चैनल में आपको पता चलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लेना। हमारे चैनल में क्लासेस भी चलती है, उनको भी देखें, प्लेलिस्ट में क्लासेस आपको मिल जाएगी। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।